दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पार्ट्स ऑफ स्पीच को डिस्कस करेंगे। आठ टाइप के पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। Number one verb, number two noun, number three adjective, number four adverb, number five pronoun, number six interjection, number seven conjunction और नंबर एट प्रीपोजिशन। एक सेंटेंस को ग्रामेटिकली करेक्ट लिखने के लिए, यानी एक सेंटेंस में ग्रामर में कुछ मिस्टेक ना हो, उसके लिए इन सब पार्ट्स ऑफ स्पीच की ज़रूरत पड़ती है। Verb का यूज़ किया जाता है किसी एक्शन या एक्सपीरियंस को डिस्क्राइब करने के लिए, जैसे वॉक, टॉक, पुश, पुल, चलना, बात करना, खींचना, धक्का देना, ये सब चीज़ें Verb है। कोई भी चीज़ जो कि एक्शन हो या एक्सपीरियंस हो, Verb कहलाती है। जैसे Amit eats the food, Amit food खाता है, यहाँ पे ईट्स Verb है। Raju loves to bake cookies, Raju को कुकीज़ बेक करना अच्छा लगता है, यहाँ पे बेक Verb है। नेक्स्ट पार्ट ऑफ स्पीच है Noun. Noun का मतलब होता है किसी इंसान का नाम हो, किसी जगह का नाम हो, किसी चीज़ का नाम हो या कोई आइडिया का नाम हो। For example bank, headmaster, cup, shop, ये सब नाम है, तो ये सारे Noun है। जैसे my headmaster is a very clever person, इस सेंटेंस में जो Noun है वो है मेरे headmaster. Next sentence, Akshay is going to on holiday to Shimla. यहाँ पर दो नाउन्स हैं। सबसे पहले अक्षय एक इंसान का नाम है और शिमला एक जगह का नाम है। नेक्स्ट पार्ट ऑफ स्पीच है Adjective. Adjective का मतलब होता है ऐसे वर्ड्स जो Noun या Pronoun को डिस्क्राइब करें। Adjective describes a noun और a pronoun. For example long, ugly, black या new. For example Amita's bedroom is ugly. यहाँ पे अगली वर्ड जो है ये Adjective है, क्योंकि ये वर्ड जो है डिस्क्राइब करता है अमिता के रूम को, कि अमिता का रूम कैसा है। नेक्स्ट पार्ट ऑफ स्पीच है Adverb. ये Adverb तो और भी एडवांस है, ये Verb को भी डिस्क्राइब करता है, Adjective को भी डिस्क्राइब करता है और Adverb को भी डिस्क्राइब करता है। ये हमें बताता है कि कैसे, कहाँ और क्या हुआ।
इन सब चीज़ों के बारे में बताता है। जैसे यस्टरडे, ऑलवेज, स्लोली, फास्टली। जैसे for example, Amit is always late for school. Amit school के लिए हमेशा लेट होता है। यहाँ पे ऑलवेज वर्ड जो है ये Adverb है। यहाँ पे हमें ये भी नोट कर लेना चाहिए कि यहाँ पे Adjective क्या है, लेट। एक और एग्जांपल देता हूँ, last night I slept really well. यहाँ पे Adverb क्या है, लास्ट नाइट, पिछली रात को। ये वर्ड जो है हमें कब के बारे में बता रहा है, इसलिए यहाँ पर ये Adverb है। नेक्स्ट पार्ट of speech है Pronoun. Pronoun में हम लोग किसी इंसान के नाम को, किसी जगह के नाम को, किसी चीज़ के नाम को या किसी आइडिया के नाम को रिप्लेस कर देते हैं Pronoun से। For example, I, she, me और दे और it. For example, Ashish is a very nice friend, he always helps me. यहाँ पे आशीष तो नाम है, लेकिन आगे वाले सेंटेंस में मैंने आशीष का नाम नहीं लिया बल्कि बोला ही। तो यहाँ पे मैंने आशीष के नाम की जगह ही वर्ड का यूज़ किया, यहाँ पे ही Pronoun है। एक और एग्जांपल देता हूँ, you can visit to my office at two o'clock. तो यहाँ पे मैंने किसी का नाम नहीं लिया बल्कि यू बोला है, you can visit. तो यहाँ पे you word जो है ये Pronoun है। नेक्स्ट पार्ट of speech है इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन का यूज किया जाता है किसी स्ट्रॉन्ग इमोशन को बताने के लिए। वो स्ट्रॉन्ग इमोशन किसी वर्ड के थ्रू बताया जाता है और उसके साथ में एक्सक्लेमेशन मार्क लगाया जाता है, कुछ इस तरह से, वाओ, ओ, ओके। जैसे मैं अगर किसी फोन को देख के बहुत ज्यादा सरप्राइज हो गया, wow this phone is amazing. तो यहाँ पे इंटरजेक्शन क्या है, wow. Hey how are you, यहाँ पे हे वर्ड जो है इंटरजेक्शन है। नेक्स्ट पार्ट of speech है Conjunction. Conjunction का यूज किया जाता है वर्ड्स को कनेक्ट करने के लिए, फ्रेजेस को कनेक्ट करने के लिए और क्लॉजेस को कनेक्ट करने के लिए एक सेंटेंस के अंदर। जैसे एंड, एंड वर्ड का यूज ऐसे ही कनेक्ट करने के लिए किया जाता है, बट, ऑल दो या फिर और। जैसे for example, I like to watch YouTube and eat pizza. यहाँ पे Conjunction क्या है, एंड। एक और एग्जाम्पल देता हूँ, my girlfriend is very loud whereas I am very quiet. तो यहाँ पे वेयर एज जो है Conjunction है। नेक्स्ट पार्ट of speech है preposition. preposition का यूज किया जाता है किसी जगह को, किसी टाइम को या किसी डायरेक्शन को डिस्क्राइब करने के लिए, और हमेशा इसका यूज Noun या Pronoun के आगे किया जाता है, पहले किया जाता है। जैसे for example under, above, in, during, इस टाइप के वर्ड्स को हम preposition बोलते हैं। The cat jumped over the box, यहाँ पे preposition क्या है? यहाँ पे preposition है ओवर।
Get into the car quickly before we are late to school. इस सेंटेंस के अंदर प्रपोजिशन क्या है? इनटू। उम्मीद करता हूं ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।